Hey everyone, my name is Ashish Paswan. You watching Aashish Paswan YouTube channel and Facebook page. तो आज हम बात करने वाले हैं जोधपुर के पांच प्लेस जो बेस्ट आप घूम सकते हैं दो या तीन दिन के अंदर। तो मैं पहला नंबर आपको बताता हूँ स्टे करने के लिए, जो कि वहाँ बेस्ट जगह है। तो सबसे पहले आप अगर जोधपुर जा रहे हैं तो आप घंटाघर जा सकते हैं, जो कि नियर बाई है। आप वॉकिंग डिस्टेंस से एक किलोमीटर के आसपास पड़ता है, तो आप वहाँ जाके स्टे कर सकते हैं। काफ़ी सस्ते रेंट पे रूम मिल जाते हैं, जैसे कि आप चार सौ पाँच सौ तक भी अगर एक पर्सन रुकना चाहे तो मिल जाता है। तो जहाँ हम रुकने वाले हैं उसमें हम लोग तीन लोग रुकने वाले हैं, तो उसका कुछ टोटल दो हज़ार के आसपास हम लोग को पड़ा था, कुछ दो नाइट का और थ्री डेज का। तो ये इतना चार्जेस पड़ता है, बेसिकली आपको ये पता रहना चाहिए। और सबसे पहले अगर आप कहीं पे नई जगह जा रहे हैं घूमने के लिए तो आप पास की जगह में कम घूमें, क्योंकि दूर की जगह आप कवर करें तो वो मतलब एक आलसपन नहीं आता है अपने को एकदम। जैसे कहते हैं ना कि अगर आप दूसरी जगह कहीं नई जगह पे जा रहे हो तो स्पेशली आप दूर की जगह को पहले कवर करें। पास की जगह में आप पहले जा जाओगे तो फिर लास्ट की जगह में जाने में मजा नहीं आता, आलस आता है कि अभी हो गया फिर जाएंगे जाएंगे, फिर वो कवर नहीं कर पाएंगे, आपसे मिस हो जाएगा। तो आप पहले दूर का कवर कीजिए, जो कि आप पहले से सर्च करके जाएंगे अगर आप घूमने जा रहे हैं वहाँ पे, तो दूर का प्लेस पहले कवर करें फिर पास का। तो हम पहले नंबर जाने वाले हैं Mandor garden, जो कि रावण का ससुराल माना जाता है। तो सबसे पहले हम लोग मंडोर का सीन देखते हैं, वहाँ पे क्या क्या चीजें आप देखने को मिल सकती है, तो वो चीज आप देखें पहले। पहुंचे मंडोर। तो गाइस दूसरा प्लेस है हमारा Maherangarh fort, जो कि बहुत फेमस है। अगर आप कभी भी सर्च किए रहेंगे या जोधपुर आने से पहले आपको ये पता रहेगा Maherangarh fort, जो कि बहुत ज़्यादा ही फेमस है यहाँ पे जोधपुर में। अगर आप जोधपुर आए और Maherangarh fort नहीं घूमे तो फिर समझ लो जोधपुर आप आए ही नहीं। तो आप दूसरा डिस्टेंस आप वो कवर कर सकते हो। और उसके बाद आप पहले ये देखो पूरा Maherangarh fort क्या है, उसके अंदर क्या क्या चीज़ें हमको देखने को मिलती है। फिर आपको थर्ड प्लेस बताता हूँ, जो कि इससे भी बेस्ट है अगर आप वहाँ पे जाएंगे घूमने के लिए। तो आप पहले ये चलो देखो।
है एंट्री क्या रेट है? I think दो सौ रुपये बोला था कुछ, तो दो सौ रुपये होना चाहिए। तो मज़ा तो बहुत आने वाला है। तो ये फोर्ट दर्शाता है कि हाथों से बनाए हुए कला, यहाँ राजस्थान के राजस्थानी कला, राजस्थान का इतिहास। यहाँ पे लोकल आर्टिस्ट देखने को मिलता है, कलाकारी जो कि राजस्थान के स्पेशली, मतलब जब राजा रानी यहाँ पे रहते थे, राठौड़ फैमिली रहती थी यहाँ पे, तब का ये पालकी ये ये सब यूज़ करते थे यहाँ पे सन अठारह सौ उन्नीस सौ के आसपास। और ये पालकी भी तभी यूज़ करते थे जब भी मतलब राजा रानी यहाँ पे रहते थे, उनके पूरी फैमिली रहती थी, तो ये सब पूरा यूज़ करते थे। पहले के टाइम पे सब ऐसा ही चलता था। म्यूजियम का सबसे बड़ी पालकी है जो कि इसमें रानी रहती थी पहले, रानी आती थी सेफ्टी के लिए इधर से जाते थे। ये सारे कांच के इसमें ऊपर से नीचे पूरा भाग दिख रहा है पूरा। इसमें उनतीस किलो सोना लगा के बनाया गया है। ये सब सब हाथों से बनाया गया है पूरा। ये पहला नंबर तो दो प्लेस आप जिस दिन भी पहुंचते हैं उस दिन भी अगर आपको घूमने का शौक है तो आप इजीली कवर कर सकते हो। तो मैंने दो प्लेस फर्स्ट डे में मैंने पूरा एक्सप्लोर किया। पहला Mandor garden, दूसरा आप Mehrangarh fort घूम लिए। अब तीसरा अगर आप नेक्स्ट डे नेक्स्ट डे जाओगे तो ओसियन जाओ। ओसियन जो कि एक बहुत फेमस है, वहां से अगर आप घंटा घर से जाते हो तो आप ट्रेन से जाओ तो ज़्यादा वेस्ट पड़ेगा और आपके लिए वो काफ़ी मतलब ट्रेन से इजी हो जाता है जाना। सौ के अंदर ही आपको पड़ेगा टिकट उसका। ओसियन पूरा बेसिकली एक रेगिस्तान है जो कि राजस्थान में अगर आप गए रेगिस्तान, ऊँट की सवारी या कई चीज़ें आप देख सकते हो वहाँ पे जो कि मिलता है। तो ओसियन का भी व्यू देखते हैं और क्या क्या चीज़ें वहाँ पे आपको देखने को मिलेगी वो भी साथ में देखते हैं। एक नाइट हो गया हमारा स्टे और उसके दिन दूसरे नाइट सुबह मॉर्निंग में हम लोग निकल गए Osian Campaign के लिए, तो वो देखो आप।
Osian camp के पास एक टेंपल है जो कि बहुत पुराना है, काली माँ का टेंपल, आप वहाँ पे भी घूम सकते हैं।
तो गाइस Osian Campaign घूमने के बाद आप घूम सकते हैं Umaid Bhawan Palace, जिसमें प्रियंका चोपड़ा की शादी हुई है। और ये पहले देखते हैं क्योंकि इसमें बहुत मजा आने वाला है। तो Umaid Bhawan Palace एक मतलब बहुत हाई फाई होटल है जो कि आप जोधपुर में बोल सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे कई सारी चीजें पुरानी आपको देखने को मिलेगी, जो कि राजा राजा बहुत लोग रहते थे यहाँ पे, बोलते हैं ना, तो वो देखते हैं यहाँ पे चल के। और उसके बाद फिर लास्ट वाले प्लेस का करते हैं एक्सप्लोर।
क्या प्लेस है सच्ची में, बहुत मतलब जैसे रानी राजा रहते थे ना वैसा टाइप में है इधर पे। और इसको इधर ही प्रियंका चोपड़ा की शादी हुई थी और क्या कहते हैं अंबानी फैमिली का भी यहाँ पे बर्थडे हो चुका है इस पैलेस में, जो कि बहुत औसम है। मतलब देखने में भी इतना अच्छा लग रहा है ना, क्या बोलूँ।
तो गाइस आज हम एक्सप्लोर करने वाले हैं उम्मेद भवन जोधपुर।
तो गाइस हम लोग पहुंच गए उम्मेद भवन, जो कि हम लोग गेट पे खड़े हैं अभी। तो व्यू कुछ इस तरह दिख रहा है, देखो कितना सुबह का मॉर्निंग का एक नंबर लग रहा है। मैप ही पूरा बना दिया इधर पे रियल में पूरा। ये देखो बीच में गार्डन जो जैसा है, और ये पूरा प्लेस देखो, ये है गाइस पूरा पूरा इतना महंगा होगा ये, मतलब पचास पचास साठ साठ हजार का यहाँ पे रूम स्टार्टिंग है। अगर आप एक दिन स्टे करने के लिए रहते हो तो लाखों में है, लाखों में, मतलब क्या ही बोले, अपना तो इधर पे कोई कंपेयर ही नहीं है, पूरा रियल है। होटल यहाँ से एंट्री है, लेकिन अपना अलाउड नहीं उस साइड जाना, अंदर बस इतना है और बाकी पीछे साइड है। पहले की मर्सिडीज देखो, ये देखने को पहले मिलती थी, अभी तो देखने को भी नहीं मिलती। ये ये वाली गाड़ी सबसे अच्छी लगी जो पहले के टाइम पे थी। इसका क्लासिक ये देखो उन्नीस सौ छः मॉडल देखो, जोधपुर। ये गाड़ी देखो, ये तो एकदम पहले के टाइम पे देखो, इसके चक्के देखो, अलाउ व्हील देखो, पूरा एकदम अलग है पूरा।
और गाइस अब आते हैं हम लोग लास्ट प्लेस पे, जो कि जोधपुर में आप दो दिन में कवर कर सकते हैं। ये है लास्ट प्लेस Kaylana lake, जो कि यहाँ पे मतलब एक यहाँ पे पार्क देखने को मिलता है, जू जैसे है, जैसे आप जू, इसमें कई सारे जानवर देखने को मिलते हैं। तो चलो ये भी देख लेते हैं।
Jodhpur में, जोधपुर का। और हम अभी कर रहे हैं, निकल नहीं रहा।
अभी तो अभी बाहर आ गए हैं, जू से बाहर आ गए, अभी चल रहे हैं लेक पे, क्योंकि लेक बगल में है। तो पहले आप जू आए, जू पे पहले गया, और यहाँ पे शाम को अपना मस्त आ सकते हैं, चार बजे पाँच बजे पाँच बजे तक आप आओ, उसके बाद आठ बजे तक चालू रहता है, तो बिंदास आप यहाँ पे घूम सकते हो। और अभी टाइम है, अभी पाँच बजे तक निकलना है, तो अभी चार बज रहा है, तो मैं चार बजे लेक देख लेते हैं। बहुत अच्छा नहीं है लेकिन है, इसमें भी बोटिंग कर सकते हैं और काफ़ी कुछ है। तो यहाँ जू तक आए हैं तो अभी ये भी देख लेते हैं, फिर उसके बाद यहाँ से निकलना है, तो ये भी एक्सप्लोर करते हैं जोधपुर का लेक। तो चलो अभी देखते हैं लेक में क्या कितना अच्छा है, है नॉर्मल है कि अच्छा है।
इस रात में आ गए हम लोग सरदार मार्केट है, लेकिन है अच्छा है मार्केट, सरदार मार्केट घंटा घर। उतने इसमें स्पेशल ये है कि यहाँ पे आप कुछ शॉपिंग कर सकते हो, मारवाड़ी जैसा कपड़े, जोधपुरी, ये सब पूरा सब कुछ ले सकते हो। और कुछ शूज, हाथ का बनाया हुआ कुछ सामान, ये सब यहाँ पे मिलता है, जो कि बहुत अच्छे से बनाया हुआ और कम बजट में मिलता है, बहुत अच्छा लगता है। मतलब मैंने भी लिया है कुछ चीज़ें, तो इसके लिए बता रहा हूँ। तो ये है इतनी सारी जगह गाइस, आप दो दिन में आप इतना भी कवर कर सकते हो। अगर आप तीसरे दिन भी रुक रहे हो तो और भी सारी जगह हैं जो आप सर्च करके देख सकते हो। पहला आप Mandor garden जा सकते हो, दूसरा आप Mehrangarh fort, और तीसरा Umaid Bhawan Palace, और चौथा Osian Campaign, और पांचवा आप जा सकते हो जो कि है Kaylana lake. वहाँ पे जू और आपको गार्डन और उस पर जैसे जानवर हो गए हम जैसे वहाँ पे देखने को मिल जाएंगे आपको, वो चीज़ वहाँ पे देखने को मिलती है। और ये थे आपके मतलब दो नाइट और थ्री डे का मतलब जो भी स्टे है आप वहाँ पे इतना मैं कवर किया, मैं तो बैठा नहीं, घूमने का बहुत शौक है इसके लिए। तो आप भी इतनी सारी जगहें घूम सकते हो अगर आप जा रहे हो जोधपुर, तो ये आपको आइडिया भी मिल जाएगा और यहाँ पे काफ़ी चीज़ें आपको मतलब एकदम अलग दिखेगी। तो उम्मीद है आपको ये सब पूरा ब्लॉग आपको पसंद आया रहेगा। तो अगर पसंद आया रहेगा तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट ही नए सीरीज में, और तब तक के लिए thank you so much watching my blog.